चलिए आज बनाते हैं रबड़ीदार मखाने की खीर। आप एक बार इस तरीके से makhane ki kheer ज़रूर ट्राई करें, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए makhane ki kheer बनाना हम शुरू करते हैं। हमें गैस पे चढ़ा देना है पैन को, इसमें डाल देना है एक चम्मच घी। घी को मेल्ट होने देना है। घी मेल्ट हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है मखाने को। ये वज़न में लगभग 25 ग्राम मखाना है। अभी हमें इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। थोड़े थोड़े देर में चलाते हुए हमें मखाने को भूनना है। हमें मखाने को तब तक भूनना है जब तक मखाना एकदम क्रिस्पी ना हो जाए। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं मखाना का कलर चेंज हो चुका है, मखाना भून चुका है। अभी हमें इसे चेक करना है तो देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी हो चुका है। तो इसे हमें एक बाउल में निकाल लेना है और उसी पैन में हमें डाल देना है आधा लीटर दूध। अभी हमें गैस का फ्लेम हाई कर लेना है और दूध को हमें थोड़े थोड़े देर में चलाना है। इतने दूध में एकदम परफेक्ट आपका रबड़ीदार मखाना खीर बनकर तैयार हो जाएगा। हमें दूध को चार हिस्सा में एक हिस्सा सुखा देना है। थोड़ा हमें दूध को ठीक कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं दूध में उबाल आ चुका है। अभी मखाने भी ठंडा हो चुका है। इसे हमें ग्राइंडर जार में डालना है और इसे कुछ सेकंड के लिए पीसना है। इसे हमें दरदरा पीसना है, एकदम फाइन हमें पाउडर नहीं बनाना है। अभी आप देख सकते हैं दूध काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अभी हमें इसमें मखाने वाले पाउडर को डाल देना है जो पीस कर रखे थे। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें गैस का फ्लेम लो कर लेना है। ये काफ़ी आसानी से मिक्स हो जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा इसे महीन पीस दीजिएगा तो आपका जो खीर है उतना बढ़िया नहीं लगेगा खाने में। हमें इसे डेढ़ से दो मिनट के लिए और पकने देना है लो हीट पर। थोड़े थोड़े देर में हमें चला लेना है। अभी आप देख सकते हैं खीर एकदम गाढ़ी हो चुकी है। अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ ड्राई फ्रूट। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है उसे डाल सकते हैं। मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ बादाम डाल रही हूँ। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है चीनी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैं इसमें लगभग 75 ग्राम चीनी डाल रही हूँ, 75 ग्राम जितना।
इतने में एकदम परफेक्ट मीठा होगा, ना बहुत ज़्यादा मीठा होगा ना बहुत कम मीठा होगा। अगर आप ज़्यादा मीठा खीर खाना पसंद करते हैं तो चीनी थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसे हमें चला लेना है और इसे अभी हमें आधा मिनट के लिए और पकने देना है लो हीट पर। तो देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी मखाने की रबड़ीदार खीर बनकर तैयार हो चुकी है। इसमें डाल देना है थोड़ा सा क्रश किया हुआ इलायची, इसे मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी खीर बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा मखाने की खीर आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.